Hello friends, welcome back my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, ये जो गाड़ी है फाइनली कंप्लीट हो चुकी है। इसकी पहले भी मैं वीडियो अपलोड कर चुका था पुरानी, तो फाइनली इसको हमने कंप्लीट कर दिया है और गाड़ी का लुक आप देख ही पा रहे हैं। तो इसको पूरी हमने क्लासिक बनाई है। तो सबसे पहले तो आप इसको पहले देखें कि आप कैसी थी। तो ये रही इसकी पुरानी वीडियो, जो कि गाड़ी की कंडीशन दिखा रही है पूरी कि गाड़ी की कंडीशन क्या थी। तो ये आप देख ही सकते हैं, जगह जगह रस्ट लग रहा है। तो इसको हमने फटाक से खोल दिया था और कंप्लीट भी कर दिया है। तो ये गाड़ी स्टैंडर्ड बनी हुई थी पहले, इसमें पीछे का मडगार्ड वगैरह का लुक आप देख ही सकते हैं, स्टैंडर्ड वाला है। और इससे पहले मैं आपको बता दूँ, ये गाड़ी गुजरात पासिंग है और महाराष्ट्र के जलगांव से आई है, हमारे यूट्यूब माध्यम से ही आई थी बनने के लिए। तो ये गाड़ी में जो है आगे पीछे के पहिए वगैरह, अलाय व्हील वगैरह, आगे पीछे के शाकअप, आगे डिस्क ब्रेक इंस्टॉल हुआ है। और जो कुछ भी आपको दिख रहा है इसमें सब कुछ सड़ा हुआ है, अगला मडगार्ड, पिछला मडगार्ड, टंकी, सीट, सब कुछ, यहाँ तक कि इंजन पे तक जगह जगह रस्ट लग रहा है, आप देख सकते हैं। हालांकि गाड़ी तो चालू है, गाड़ी चल कर आई है, लेकिन गाड़ी में जो काम है वो आपके सामने है कि क्या हालत हो रही है इस गाड़ी की। जगह जगह से जंग लग रहा है। तो ये छियानवे मॉडल है, उन्नीस सौ छियानवे मॉडल और डीजल गाड़ी है। तो इसमें बहुत पैसा लगने वाला और गाड़ी भी बहुत अच्छी बनने वाली है। तो ये जो शौक़ है एक गाड़ी वालों का, और अगर एवरेज की माने तो गाड़ी वालों का कहना है कि मेरे को अस्सी नब्बे का एवरेज तो दे ही देती है, ये अस्सी नब्बे अस्सी नब्बे का एवरेज दे रही है। और बोले इसका टॉप एवरेज होता है एक सौ दस, सौ, एक सौ दस, तो अस्सी नब्बे भी बहुत है, गाड़ी अच्छी चलती है। तो ये फाइनली हमने कंप्लीट कर लिए, देख देख चुके हैं आप पुरानी कैसी थी और अब नई जो गाड़ी बनी है तो कैसी बन गई है। इसमें जो ओल्ड मॉडल की टंकी थी वो टंकी छोटी वाली होती है, हमने इसमें क्लासिक की टंकी यूज़ की है। अगले पिछले मडगार्ड क्लासिक के यूज़ किए हैं। सब कुछ हमने इसमें जो भी किट होता है वो हमने इसमें क्लासिक का यूज़ किया है, हैंडल वगैरह, शाकअप, अलॉय व्हील वगैरह। अलॉय व्हील भी हमने इसमें क्लासिक के ही यूज़ किए हैं। तो पहले ये स्टैंडर्ड थी, हमने इसको क्लासिक बना दिया है। और आप देख ही सकते हैं इसमें हेडलाइट जो है हमने बोस वाली एलईडी डीआरएल वाली यूज़ की है। इंडिकेटर वगैरह हमने क्लासिक के यूज़ किए हैं। डिस्क ब्रेक हमने इसमें क्लासिक का यूज़ किया है।
पेट्रोल टैंक भी क्लासिक का यूज़ किया है, लेग गार्ड वगैरह, हैंडल वगैरह सब कुछ हमने इसमें क्लासिक का यूज़ किया है। एम्पियर मीटर, मेन मीटर, ये भी हमने इसमें क्लासिक का ही यूज़ किया है। सिर्फ गाड़ी में आप इंजन देख रहे हैं, ये इसी का इंजन है, चेचिस इसी का है। बाकी सब कुछ हमने डिक्की भी दोनों इसी की है, बाकी सब कुछ हमने इसका चेंज कर दिया है। तो आप देख ही पा रहे हैं गाड़ी का लुक कैसा आ रही है। और ये वापस यहाँ से चल कर ही जाने वाली है महाराष्ट्र। तो आपने देखा इसका पहले का इंजन कैसा था और अभी कितना शाइन कर रहा है। और इसमें जो सीट है, अभी हमने इसमें स्टैंडर्ड वाली यूज़ की है, हालांकि बाद में हमने इसमें सीट चेंज कर दी थी। गाड़ी वालों ने भी बोला और बहुत से लोगों ने बोला कि यार गाड़ी पूरी क्लासिक है, सीट सलंग स्टैंडर्ड टाइप की क्यों लगा दी। तो हालांकि सीट बहुत बढ़िया लग रही थी गाड़ी पे और चलाने में भी अच्छा लग रहा था। बाकी किसी कारण हमने यार एक वो होता है ना कि क्लासिक लुक ही देना पूरा, तो बाद में जब हमने इसमें क्लासिक की सीट इंस्टॉल करी तो और भी ज़्यादा अच्छा लुक आया है। अभी एक इसका फ़ोटो मैं आपको दिखाऊंगा तो वो आप देखेंगे, बहुत ही अच्छी लग रही थी क्लासिक की सीट लगाने के बाद भी। तो हमने फिर इसमें क्लासिक की सीट बाद में चेंज कर दी थी। तो ये उसका दूसरा पॉइंट है डीआरएल का। पहले ऑरेंज वाला था जो कि डीआरएल का ही है, हेडलाइट ऑन नहीं है अभी, डीआरएल सिर्फ। तो इसमें दो तरीके से बोस वाली डीआरएल जलती है, एक ऑरेंज कलर की और एक वाइट कलर की। और फिर half full white headlight on off में चलती है। हारन हमने इसमें क्लासिक वाले यूज़ किए हैं। ये जो आप इस पर टैंक पैड देख रहे हैं और ये मोनू देख रहे हैं, सिग्नल्स वाला आरी का मोनू है। और इस पर जो सिग्नल नंबर डले हैं वो तो भाई जो सिग्नल पे आते हैं तो वो तो कंपनी से आते हैं, पर हमने क्या यार कलर करवाते टाइम सोचा कि क्या डालना चाहिए क्या डालना चाहिए, तो हमने सिर्फ गाड़ी का नंबर इस पर डाल दिया है। तो शुरू में हमने इसमें आर ई जी जे तेईस तेईस गाड़ी का नंबर डाल दिया है। तो आप देख पा रहे हैं इसमें कलर, क्रोम, बफिंग वगैरह सभी का काम हुआ है। और कलर इसमें हुआ है मैट ग्रीन आर्मी, जो कि आर्मी कलर होता है मैट ग्रीन, वो हमने इस पर किया है। शाखा हमने इसमें पीछे के भी क्लासिक वाले यूज़ किए हैं, टेल लाइट ठिया वगैरह, इंडिकेटर सब कुछ हमने इसमें क्लासिक का यूज़ किया है। बाकी तो सब ओल्ड वाला सिस्टम है इसमें, आप जानते ही हैं। तो गाड़ी देखिए भाई कितनी प्यारी लग रही है। अब आप इसका इंजन भी देखेंगे कि इंजन इस तरफ से कितना शाइन कर रहा है, उस तरफ से भी कितना शाइन कर रहा है। और पहले ऐसा कुछ भी नहीं था इंजन पे, पुरानी वीडियो में आप देखेंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत ज़्यादा इसकी हालत ख़राब है, मतलब ये पहली बार ही इतना हुआ है। गाड़ी वो पूरी ओरिजिनल थी। अब आप देखेंगे तो हमने इसमें सीट जो है वो भी चेंज करी है। अभी इसमें भी अच्छा लुक आ रहा है, लेकिन इसमें हमने क्लासिक वाली सीट डाली है। साउंड की बात करें तो इसमें ओल्ड मॉडल का साउंड है जो डुक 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 करके आता था बासठ में, इंदौरी में। साइलेंसर इसमें हमने इंदौरी ही लगाया है। बाकी इसका सारा सामान क्रोम बफिंग हुआ है। और ये इनफील्ड लिखा हुआ आता था, हमने वही के वही मोनो इस पर बनवाया है रेडियम से।
तो भाई गाड़ी कैसी बनी कमेंट करके ज़रूर बताना और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और किसी भाई को अगर गाड़ी बनवाना करना हो या गाड़ी से रिलेटेड कोई भी काम हो तो मेरे को संपर्क कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है। तो ये रही इसकी ये वाली सीट और बाद में हमने लगा दी थी क्लासिक की सीट, देख सकते हैं आप। धन्यवाद।